ओके, तो आज की इस वीडियो में हम baba saheb bhim rao ambedkar university की MSc chemistry, MSc physics, MSc mathematics की एक्सपेक्टेड cutoff के ऊपर डिटेल में बात करने वाले हैं। और दोस्तों आप लोगों को ये बताने वाले हैं कि इस पर कितनी cutoff जा सकती है, इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को अंत तक देखना। और दोस्तों उससे पहले आप लोगों को यह जानना जरूरी है कि अंबेडकर यूनिवर्सिटी में cutoff कैसे आती है। तो आप लोगों को पता ही होगा कि अंबेडकर यूनिवर्सिटी में ओबीसी का कैटेगरी देखने को नहीं मिलता, यानी कि ओबीसी वाले स्टूडेंट यूआर कैटेगरी में आ जाते हैं। लेकिन दोस्तों इन लोगों का कास्ट सर्टिफिकेट लगता है यूनिवर्सिटी में। उससे पहले यह जानना जरूरी है कि आपकी क्लासेस में कितनी सारी सीट है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आपकी क्लास में कितनी सारी सीट है और आपकी क्लासेस की कितनी फ़ी होने वाली है पर सेमेस्टर की। यहाँ पे इन लोगों ने बहुत ही अच्छे से मेंशन कर दिया है, तो एक बार मैं आपको इसको बता भी देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग का ये टोटल सीट जो है आप लोग का एमएससी केमिस्ट्री में वह टोटल सीट आपका 80 है, जिसमें कि आपका 32 यूआर कैटेगरी के लिए है, जिसमें 27 एससी कैटेगरी के लिए है, 13 आपका एसटी कैटेगरी के लिए है, 8 आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है और दोस्तों आपका 16 पेड सीट है, यानी कि जो बच्चों का नंबर कम आया था वो पेड सीट पे भी admission ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका पर सेमेस्टर का देखा जाए तो आपका पर सेमेस्टर का फी 1500 रुपये है। और वहीं दोस्तों अगर आप पेड सीट पे जाते हो तो पेड सीट पे अगर आप जाते हो तो आपकी जो पर सेमेस्टर की फ़ी होने वाली है वो 25,000 रुपये होने वाली है। तो आप लोग इसको आराम से चेक कर लेना। और दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रेजेंटेशन बनाया है जिसके थ्रू आप लोगों को cutoff को समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। ये रहा दोस्तों आप लोगों की cutoff. लेकिन दोस्तों हम पिछली cutoff को एक बार देख लेते हैं कि इनकी पिछली बार cutoff कितनी गई थी, उसके हिसाब से हम आप लोगों के लिए इस बार का cutoff को डिसाइड करेंगे। तो ये रहा हमारा पिछला साल का cutoff आप लोगों का एमएससी केमिस्ट्री का। तो ये देख सकते हो दोस्तों आप लोगों की पिछली साल की जो cutoff है वह 200 नंबर पे भी admission हो गया था। तो यानी कि जिन बच्चों का 400 में से 200 नंबर आए थे उनका भी यूनिवर्सिटी में admission हो गया था। लेकिन दोस्तों इस बार आपकी जो एग्जाम है वह 300 नंबर के हुआ है, तो हम ये मान के चलेंगे कि जिसका नंबर अगर 50% के आसपास में आया है तो उसका यूनिवर्सिटी में admission आराम से हो जाएगा। यानी कि अगर आपका मार्क्स लगभग 150 के आसपास में है तो आप यूनिवर्सिटी में आराम से admission ले लोगे। तो चलिए जल्दी से इस बार आप लोग का cutoff चेक कर लेते हैं कि अगर आप लोग एमएससी केमिस्ट्री में अगर admission लेना चाहते हो तो इस बार आपका कितना मार्क्स होगा कि आपका आराम से यूनिवर्सिटी में admission हो जाएगा। तो ये देख सकते हो दोस्तों अगर आप एमएससी केमिस्ट्री में अगर आप admission लेना चाहते हो इस बार तो आपकी जो मार्क्स है वह लगभग अगर आप यूआर कैटेगरी से आते हो तो 150 के आसपास में है, तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। वहीं दोस्तों अगर आप एससी, एससी कैटेगरी से आते हो तो आपका मार्क्स लगभग 135 के आसपास में है, तो आप लोग यूनिवर्सिटी में आराम से admission ले लोगे। और वहीं दोस्तों अगर आप एसटी कैटेगरी से आते हो तो आपका मार्क्स लगभग 115 के आसपास में है, तो आप इस बार आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और दोस्तों ईडब्ल्यूएस वाले अगर 140 के आसपास में है तो इस बार यूनिवर्सिटी में आराम से admission ले लेंगे एमएससी केमिस्ट्री में। और दोस्तों मैंने जो आप लोग के लिए cutoff बताया ये जरूरी नहीं कि आपकी cutoff इतना ही जाएगा, हो सकता है कि इससे ज़्यादा जाए या तो फिर इससे कम जाए। लेकिन दोस्तों ये मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि इस बार जो आपकी cutoff है इसी नंबर के आसपास में फ्लक्चुएट करेगी। तो आप लोग का मार्क्स अगर 10 नंबर ज़्यादा भी है या तो फिर 10 नंबर कम है तो आपको होपलेस होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। उसके लिए दोस्तों आपको बस यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रेशन कर देना है और समय से रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यूनिवर्सिटी का कट ऑफ को लेकर के इंतजार करना है और आपका यूनिवर्सिटी में आराम से admission हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि एमएससी फिजिक्स का इस बार कितना कट ऑफ जा सकता है। तो उससे पहले दोस्तों आप लोगों के लिए एमएससी फिजिक्स का बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग यहाँ पे आराम से चेक कर सकते हो कि आपका एमएससी फिजिक्स में टोटल कितनी सीट है इस बार। तो मैं आप लोग को बता भी देता हूँ, अगर आपका एमएससी फिजिक्स में अगर आप लोग admission लेना चाहते हो तो आपकी टोटल सीट पचास है, जिसमें कि यूआर कैटेगरी में बीस सीट है, एससी कैटेगरी में सत्रह सीट है, एसटी कैटेगरी में आठ सीट है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आपका पाँच सीट है। और दोस्तों अगर आपका कम नंबर आया है तो आप अगर पेड सीट पे जाना चाहते हो तो पेड सीट यहाँ पे दस है। और वहीं दोस्तों अगर आप रेगुलर सीट पे हो तो आपकी पर सेमेस्टर की जो फी है वो पंद्रह सौ रुपये होने वाली है। और दोस्तों अगर आपने पेड सीट पे admission लिया है तो आपकी पर सेमेस्टर की फी पच्चीस हज़ार रुपये होने वाली है। अब दोस्तों इसकी कट ऑफ के ऊपर हम बात कर लेते हैं कि पिछले साल इसकी कितनी कट ऑफ गई थी और इस बार कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एमएससी केमिस्ट्री है, ये एमएससी फिजिक्स कहाँ गया, हाँ ये रहा हमारा एमएससी फिजिक्स। तो आप इसमें आराम से चेक कर सकते हो। पिछले बार यूआर कैटेगरी का मैंने बेसिकली निकाला है एमएससी फिजिक्स का। पिछले बार जिसका 260 के आसपास में था उसका आराम से यूनिवर्सिटी में admission हो गया था, यानी कि 400 में 260 के आसपास जिसका नंबर था यूनिवर्सिटी में आराम से admission हो गया था। तो अगर आप एमएससी फिजिक्स में admission लेना चाहते हो और यूआर कैटेगरी से आते हो तो आपका मार्क्स लगभग एक सौ पैंसठ प्लस है, तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और वहीं दोस्तों अगर आपका मार्क्स एससी कैटेगरी से आते हो और आपका मार्क्स लगभग एक सौ पैंतालीस प्लस है तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और दोस्तों अगर आप एसटी कैटेगरी से आते हो तो आपका मार्क्स लगभग 135 प्लस है, तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और दोस्तों अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो तो आपका मार्क्स लगभग डेढ़ सौ के आसपास में है, यानी कि 150 के आसपास में है, तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और दोस्तों मैं फिर से वही बात कहूँगा कि अगर आपका मार्क्स लगभग दस नंबर ज़्यादा है या तो फिर दस नंबर कम है तो आपको डरने की कोई बात नहीं है। आपकी जो इस बार की कट ऑफ है इसी नंबर के आसपास में फ्लक्चुएट करने वाली है। और दोस्तों मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन आप टाइम से कर देना, आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे, क्योंकि bbau के कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाता। मैंने फिफ्टी परसेंट के आसपास में ही रेशियो लेकर के आपकी कट ऑफ निकाली है। तो अगर आप लोग यूनिवर्सिटी में admission लेना चाहते हो तो आप आराम से यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन समय से कर देना, ताकि आप लोग का रजिस्ट्रेशन छूट ना पाए। और दोस्तों अगर आप bbau से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाना चाहते हैं तो आप भाई के चैनल को आराम से सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों मैं Cuet से रिलेटेड बहुत सारी अपडेट लाते रहता हूँ और उसी में मैं bbau का भी कवर करते रहता हूँ। तो मैक्सिमम पार्ट मैं bbau का कवर करता हूँ, बाकी इसके साथ Cuet का कवर करता हूँ। तो आप लोग अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी दोस्तों आगे बढ़ते हैं एमएससी मैथमेटिक्स पर। उससे पहले आप लोग का ये जानना जरूरी है दोस्तों कि इस बार एमएससी मैथमेटिक्स में कितनी सीट है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि आपकी जो टोटल सीट है वह सेवेंटी फोर है, जिसमें कि आपका यूआर कैटेगरी के लिए तीस सीट है और आपका एससी कैटेगरी के लिए पच्चीस सीट है, एसटी कैटेगरी के लिए बारह सीट है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए सात सीट है। और दोस्तों आपकी टोटल पेड सीट फोर्टीन है, यानी कि चौदह पेड सीट है। और दोस्तों अगर आप रेगुलर सीट पे admission लेते हो तो आपकी पर सेमेस्टर की फी आपकी पंद्रह सौ रुपये होने वाली है। और वहीं दोस्तों अगर आप पेड सीट पे admission लेते हो तो आपकी पर सेमेस्टर की फी पच्चीस हज़ार रुपये होने वाली है। तो आप लोग इसको आराम से चेक कर लेना। आप लोग यहाँ पे आराम से चेक कर सकते हो। मैंने एमएससी मैथमेटिक्स का यूआर कैटेगरी का बेसिकली निकाला है कि अगर पिछला बार जिसका दो सौ उन्नीस नंबर के आसपास में आया था उसका आराम से यूनिवर्सिटी में admission हो गया था। तो हम ये मान के चलते हैं कि जिसका चार सौ में फिफ्टी परसेंट के आसपास में मार्क्स आया था तो यूनिवर्सिटी में admission हो गया था। तो दोस्तों इस बार हम भी ये मान के चलेंगे कि जिसका तीन सौ नंबर में फिफ्टी परसेंट के आसपास में नंबर आया है, इस बार यूनिवर्सिटी में आराम से admission हो जाएगा। तो इसके लिए हम बेसिकली इसका अपना चार्ट को खोल लेते हैं और यहाँ आकर के देख लेते हैं कि आपकी कितनी मार्क्स आई है और आप कितने नंबर पर यूनिवर्सिटी में admission ले पाओगे। तो आप लोग यहाँ आराम से चेक कर सकते हो एमएससी मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट कि अगर आप यूआर कैटेगरी से आते हो तो आपके मार्क्स लगभग एक सौ पैंतालीस के आसपास में है, तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। वहीं दोस्तों अगर आप एससी कैटेगरी से आते हो और आपका मार्क्स लगभग एक सौ पैंतीस प्लस है तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और वहीं दोस्तों अगर आप एसटी कैटेगरी से आते हो और आपका मार्क्स लगभग एक सौ दस प्लस है तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और वहीं दोस्तों अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो और आपका मार्क्स लगभग एक सौ पैंतीस के आसपास में है तो आप आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लोगे। और दोस्तों फिर से वही वार्निंग, अगर आपका मार्क्स लगभग दस नंबर ज़्यादा भी है या तो फिर दस नंबर कम भी है तो आपको डरने की कोई बात नहीं है, आपको यूनिवर्सिटी में आराम से admission हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों इस बार जो आप लोगों की कट ऑफ है इसी नंबर के आसपास में फ्लक्चुएट करने वाली है। तो आप लोगों को समय से यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन कर देना, आप लोग यूनिवर्सिटी में आराम से admission ले लोगे। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि bbau का जो कट ऑफ है वह बहुत ज़्यादा नहीं जाता है, यानी कि जिस बच्चे का नंबर अगर फिफ्टी परसेंट के आसपास में आया है तो वह आराम से यूनिवर्सिटी में admission ले लेंगे। और दोस्तों आप लोग एक बार यहाँ पे आराम से चेक कर सकते हो कि आपकी जो कितने कट ऑफ पे आपकी कोई इस बार के admission होने वाली है। तो आप लोग यहाँ पे आराम से एक बार डिटेल में चेक कर लो, क्योंकि दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रेजेंटेशन बना दिया है। और दोस्तों उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप भाई के चैनल पर नए हो तो प्लीज़ भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए Cuet से रिलेटेड बहुत सारी अपडेट लाते रहता हूँ। Cuet UG हो या तो फिर Cuet PG हो, मैं सभी से रिलेटेड बेसिकली वीडियो लाते रहता हूँ। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं bbau को डिटेल में यूनिवर्सिटी के लिए कवर करता हूँ। तो आप लोग प्लीज़ अगर भाई के चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं तो वीडियो तो बनाऊंगा लेकिन वीडियो आप तक नहीं पहुंच पाएगी, इसलिए भाई के चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, एक नई कट ऑफ वीडियो के साथ। तब तक के लिए अलविदा।